गाइज, आज हम ramanujan magic square के सारे फीचर्स और फैक्ट्स वो सब डिस्कस करने वाले हैं इस video में। और मैं आपको, आप भी अपना खुद का magic square बना सकते हो, वो date of birth से भी क्रिएट कर सकते हो। तो वो मैं बनाना बताऊंगा कि किस तरह से magic square आप अपना क्रिएट कर सकते हो। और ये जो सामने आप देख रहे हैं magic square, ये ramanujan ने खुद बनाया था। 22 December 1887 उनका date of birth था और 22 दिसंबर ही मनाया जाता है नेशनल mathematics डे। अब यहाँ पे सबसे पहले ये देखिए कि उन्होंने क्या चीज़ प्लेस की। उन्होंने अपनी जो date of birth है वो यहाँ पे फर्स्ट रो में एज it is डाली है, 22 December, 22 December 1887। So this is his date of birth. और उसके बाद में उन्होंने ये कहा कि आप इस magic square में किसी भी रो का सम कर लीजिए, किसी भी कॉलम का सम कर लीजिए, किसी भी डायगोनल का सम कर लीजिए, वो सब इनकी date of birth के जो नंबर्स हैं उनके सम के इक्वल है। पहले हम वो देखें कि इनके नंबर्स का जो सम है वो कितना है। 22 दिसंबर को 12 लिखेंगे और ये नंबर जो दो पार्ट्स में ब्रेकड है तो उसी तरह से लिखा जाएगा 1887, इस तरह से लिखा जाएगा। तो 15 2 17 19 और यहाँ पे आ जाएगा 9 10 11 12 13 139। तो इनका जो सम है नंबर्स का वो आपको 139 हर जगह मिलने वाला है। तो ये मैं जल्दी से फैक्ट्स आपको दिखाता हूँ कि 139 कैसे है। आपकी जो फर्स्ट वाली रो है, किसी भी रो का सम करेंगे तो वो 139 आएगा, किसी भी कॉलम का सम करेंगे तो वो 139 आएगा। मान लीजिए कुछ एक हम चेक कर लेते हैं, तो यहाँ देखिए 7 5 12 6 18 19 19 और इसके बाद में 8 2 10 11 12 और एक कैरी हुआ था 139। इस तरह से कहीं पे भी कॉलम वाइज चेक कर लीजिए या रो वाइज चेक कर लीजिए। और देखिए इंटरेस्टिंग फैक्ट्स, इस magic square में बहुत सारी उन्होंने चीज़ें भर दी, मतलब खेल भी मैथ्स में ही करना है उनको। ये देखिए ramanujan की विशेषता देखिए कि जो भी गेम भी करना है तो वो सब इसी में। यहाँ जो डायगोनल है, डायगोनल का इनका सम करेंगे तो वो भी वो 139 आ रहा है। 9 10 7 17 18 19 1 कैरी हुआ तो यहाँ पे 3 4 और 8 4 12 13 139। तो इस डायगोनल का सम भी आपका 139 आ रहा है। इसके बाद में सम इस तरह से भी लेंगे तो भी 139 आएगा। और अमेजिंग फैक्ट्स बता रहा हूँ, अगर सारे कॉर्नर के नंबर्स को ऐड करेंगे तो वो भी आपको देगा टोटल सम 139, 22, 87 आप रख लीजिए, 11 रख लीजिए और 19 रख लीजिए, इनका सम भी वही आ रहा है 9 10 17 18 19, 1 कैरी हुआ, 8 2 10 और 3 13 139। तो जो सारे मेंबर कॉर्नर के वैल्यूज़ हैं उनका सम भी 139 आ रहा है। और देखते चलिए, ये जो नंबर्स हैं यहाँ पे हम इस कॉर्नर के नंबर को छोड़ देते हैं, फिर ये जो रेस्ट दो नंबर हैं 12 18 इस एंड के और इस एंड के हैं 86 86 23, इनको भी ऐड करेंगे तो उनका भी सम 139 ही है। तो छः तीन नौ, नौ आठ सत्रह, अट्ठारह उन्नीस, वन, आठ दो दस, ग्यारह बारह तेरह, वन थर्टी नाइन। तो मतलब ये जो नंबर्स हैं 12 18 और इस कॉर्नर पे आप आ जाइए 23 86, और इसी तरह से दूसरी साइड भी बनेगा, वो आपका ये वाला बनेगा 88 10 16 25। तो 88 10 16 25 ये वाला सम भी 139 है। तो देखिए किस तरह से आठ छः चौदह, पाँच उन्नीस, वन, दो तीन और दस, वन थर्टी नाइन, ये वाला सम भी 139 है। और फैक्ट्स अभी कम नहीं हुए, Ramanujan में इसमें, Ramanujan ने इसमें पूरा जादू भर दिया, बहुत सारी चीज़ें भर दी। और कैसे पॉसिबल है मैं आपको उसका पूरा एक डायग्राम बना के दूंगा अभी, और उससे आप अपनी date of birth उसमें लिखिएगा फर्स्ट रो में, जिस तरह से यहाँ Ramanujan ने लिखी हुई है वैसे लिख के आप भी बना पाओगे, ठीक है। तो एक और लास्ट, लास्ट ये है कि ये जो बिल्कुल, अ, सेंटर में जो स्क्वायर बन रहा है इनके चारों नंबर का सम भी 139 ही होगा, 89 89 24। अगर इस सम को भी देखेंगे 9 और 7 16, 16 9 25, 4 29, 2 कैरी हुआ, 8 2 10, 11 12 और 13, 139। तो मतलब बिल्कुल सेंट्रल में जो स्क्वायर है उसके सभी एलिमेंट्स का सम भी 139 हो रहा है। तो इस तरह से Ramanujan मैथ्स के साथ खेला करते थे और इस तरह के बहुत सारे वीडियोस मैंने बनाए हैं mathskart by BPS Chauhan channel पे, और वहाँ पे Playlist का नाम भी है Play With Maths। इस तरह के अमेजिंग रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। मैथ्स के जितनी भी बहुत इंटरेस्टिंग रिजल्ट्स होते हैं, फैक्ट्स होते हैं, उनको सबको मैंने इस सीरीज़ में इंक्लूड किया है, ठीक है। अब हम बात करेंगे उस magic square की जो आप अपनी date of birth का बना सकते हो। तो मैं वो आपको बना देता हूँ, फिर हम देखते हैं। सो गाइज, ये magic square रेडी है और ये आप अपना magic square इस तरह से बना सकते हो। Date of birth का आपको ध्यान रखना है कि यहाँ जो नंबर है जिस तरह से Ramanujan ने प्लेस किए थे उसी तरह से नंबर प्लेस होंगे। जो आपकी date of birth है वो यहाँ आ जाएगी, इस जगह नंबर ए आएगा, और जो ट्वे-, 12 महीने होते हैं उसमें से जो भी मंथ होगा वो बी बनेगा, और जो ईयर है वो दो पार्ट में ब्रेक होगा, फर्स्ट टू डिजिट आप यहाँ रखेंगे वो सी बनेगा, और जो लास्ट टू डिजिट है वो यहाँ रखेंगे वो डी बनेगा। अगर ये ए बी सी डी हैं, ये ए बी सी डी हैं, तो इसी तरह से यहाँ पे आपको डी प्लस वन रखना है। एक नंबर ये इसमें एक बढ़ा के यहाँ डी प्लस वन रखना है, इसमें सी माइनस वन आएगा, इस जगह पे बी माइनस थ्री होगा। पहले आपके पास में A B C D decide हो जाएंगे, फिर इस तरह के नंबर्स जो है दूसरी जगह पे आप भर दीजिए सारे। ए या तो ए में प्लस वन है, माइनस वन है, इस तरह से ये पूरा क्रिएट हो जाएगा। D plus one, C minus one, B minus three, A plus three, C minus two, D plus two, A plus two, B minus three, C plus one, D minus one, A plus one and B minus one. ठीक है, इस तरह से पूरा आप अपना magic square क्रिएट कर लोगे। मैं आपको अपना क्रिएट करके दिखा देता हूँ। तो वो आप देखिए, मेरा date of birth मैं लिखूँगा यहाँ पे और उसके बाद में जो है सारी चीज़ें बन जाएंगी। तो मेरी जो date of birth है twenty eighth of January, January zero one nineteen sixty eight, ये मेरी date of birth है, वो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे। तो देखिए ए बी सी डी बहुत जल्दी जल्दी बनेंगे। ए बी सी डी आपने बना दिए, this is A B and C nineteen sixty eight. ठीक है, अब यहाँ डी प्लस वन लिखना है, तो डी प्लस वन, डी जो है इसमें सिक्सटी नाइन हो जाएगा, सी माइनस वन है, ये सी है, सी माइनस वन है तो एटीन आएगा यहाँ पे, इस जगह एटीन आएगा। आप इस जगह को देखते चलिए, मैं सेकंड रो को भर रहा हूँ पूरा, इसके बाद बी माइनस थ्री आएगा, तो ये आपका ए है, बी माइनस थ्री है, तो वन में माइनस थ्री करेंगे तो वन माइनस थ्री, यहाँ मैथ्स के हिसाब से काम चलेगा, ये माइनस टू आएगा। और ये मैंने करके देखा कि अगर magic square में अगर कोई नेगेटिव नंबर आ रहा है, क्योंकि अल्टीमेटली हमें या तो रोज़ को या कॉलम्स को ऐड करना है या सब्ट्रैक्ट करना है, तो मल्टीप्लाई तो करना नहीं है, ठीक है, तो वो एक्यूरेट बैठता है। तो मेरे नंबर्स का जो सम है इनका, वो मैं अभी आपको बताता हूँ। पहले इसको मैं पूरा कर देता हूँ और उसके बाद में देखेंगे कि हर जगह हम क्रॉस चेक करेंगे क्या वो राइट जा रहा है, ठीक है। तो हमने ये माइनस टू बताया मैंने, इस जगह आएगा बी की वैल्यू जो थी, बी की वैल्यू है ज़ीरो वन और उसमें से माइनस थ्री होना था, तो बी माइनस थ्री होना था, माइनस टू देगा, ठीक है। इसके बाद ए प्लस थ्री लिखेंगे, ए की वैल्यू ट्वेंटी एट है, ए प्लस थ्री आएगा थर्टी वन यहाँ पे, ठीक है। बी माइनस टू, बी की वैल्यू है zero one, B minus two, one minus two, ठीक है, वन माइनस टू, तो ये वैल्यू देगा आपको कितना, माइनस वन, माइनस वन इस जगह आएगा, B minus two, A plus two करेंगे, this is A plus two, तो ये थर्टी हो गया, D plus two, this is D, D plus two, sixty eight plus two seventy, ये हो जाएगा C minus two, this is A B C, C minus two, nineteen minus two means this is seventeen. ठीक है, मैं जल्दी जल्दी भर रहा हूँ, आप देखते चलिए कैसे वर्कआउट हो रहा है। सी प्लस वन, तो this is C, A B C, C plus one means this is twenty, C plus one, और D minus one, this is D minus one, sixty eight minus one, this is sixty seven. ठीक है, A plus one, this is A, A plus one means twenty nine, और उसके बाद में आएगा बी माइनस वन, तो बी तो आपका ये ज़ीरो वन है, बी माइनस वन करेंगे तो ज़ीरो रह जाएगा यहाँ पे। अब हम अपनी बात को क्रॉस चेक कर लेते हैं। पहले मैं अपने नंबर्स का जो date of birth है उसके नंबर्स का सम आपको बता दूं। दिस इज़ 1968, ठीक है ना, तो 9 और 8 17 18 और 18 8 26, दो कैरी हुआ, 6 2 8 9 10 11, सो 116 आ रहा है। मेरी date of birth है, तो खुद का मैंने magic square बना दिया है। इस तरह से आप सब अपना अपना बना के देखिएगा और उसमें ये सारे जो फैक्ट्स मैंने बताए थे video के शुरू में वो सारे आप चेक करेंगे। ठीक है, अगर हम कोई भी रो उठा लें, मैं ये चाहूँगा जिसमें कि नेगेटिव नेगेटिव आ रहा है, तो क्या ऐसा करने पर वैल्यू ठीक आती है? हम सम करेंगे और उसके बाद में यहाँ पे 2 सब्ट्रैक्ट कर लेंगे। Sixty nine, sixty nine, eighteen minus two sixteen हो गया और प्लस थर्टी वन, ठीक है ना। तो 9 10 और 16 1 कैरी हुआ, 3 5 और 6 11, ठीक है, 116। तो कहीं पे भी आप उस magic square को क्रॉस चेक कीजिए 100%, क्योंकि ramanujan ने उसको बनाया है, तो ramanujan ऐसी मिस्टेक कर ही नहीं सकते। तो आप अपना भी magic square बना के रखिए और आपको सभी को नेशनल mathematics डे की हार्दिक बधाइयाँ। और देखिए ramanujan ने कितने इंटरेस्टिंग वे में, मैजिकल वे में, अमेजिंग वे में इस magic square को क्रिएट किया, वो यहाँ पे उनकी खुद की date of birth थी। इस तरह की videos देखने के लिए आप Playlist का नाम है Play With Maths, उसमें जाइए और बहुत सारे videos आपको इस तरह के मिलेंगे।